हेलो एवरीवन दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग ठीक ही होंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं कि आज घर के पास की ही बारी में हम लोग गोबर का एकदम नेचुरल खाद डाल रहे हैं। तो ब्लॉग में आगे बने रहिए, पूरा दिखाएंगे किस तरह से हम लोग खाद को बिखेर रहे हैं। मेरे पीछे आपको दिख रहा होगा गाइज। तो ब्लॉग में बहुत ही मज़ा आने वाला है। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं। अभी मिथिलेश को जस्ट अभी आएगा और हम लोग यहाँ पे फाइनली पहुँच गए जहाँ से खाद उठाया जा रहा है। <laughs> मेरी मम्मी टोकरी में डाल डाल के दे रही है और हम लोग लेके जा रहे हैं। तो देखे होंगे ये गाय का गोबर वाला खाद है जो प्योर नेचुरल खाद बोला जाता है, no chemical, only for natural. तो गाय गाय का गोबर का खाद अपने अपने खेतों में डालते होंगे तो कमेंट कीजिए और बताइए मुझे कैसा रहता है गोबर का खाद। सो देख सकते हैं काफ़ी आई मीन चार छः महीने में जमा हुआ पूरा गोबर का है ये है। जो दिख पा रहा होगा बहुत ही नेचुरल तरीके से कंपोस्ट खाद की तरह दिख रहा है। तो शायद ब्लॉग में बने रहिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा मिथिलेश काम पे लग गया है, बहुत ही मेहनत से काम कर रहा है। और चारों बगल हम लोग पूरा बारी में गोबर डाल दिए, जो आपको बीच बीच में दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा। तो देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन नज़ारा है, बहुत ही बेहतरीन नज़ारा है। और सामने हमारा नारियल का पेड़ है गाइस, और ये अमरूद का पेड़ है दो दो वहाँ पे, और ये नींबू का पेड़ है, इसमें नींबू लगा भी है। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा नींबू का पेड़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और तो और यहाँ पे पपाया का भी दो दो पेड़ है और एक ये तीसरा चौथा है, बट वो छोटे काफ़ी ज़्यादा। ये फाइनली हमारा नारियल का पेड़ है जो मैं मुंबई से लाया था, इसको लगाया, लग भी गया है, बट इसके जड़ के पास नमी ना मिलने के कारण इसकी वृद्धि थोड़ा स्लो हो गई है। तो हम इसको जड़ को थोड़ा सा गड्ढा किए हैं। यहाँ पे अभी नमक डालेंगे और करीब तीन किलो नमक डालेंगे यहाँ पे और पूरा मिट्टी में मिला देंगे, तो थोड़ा सा पानी छोड़ देंगे, इसकी नमी ऊर्जा शक्ति बढ़ जाएगी और ये काफ़ी अच्छे तरह से ग्रो ग्रो करेगी गाइज। तो ब्लॉग में बने रहिए, बहुत ही मज़ा आने वाला है क्योंकि ये काफ़ी बहुत ही ग्रीनरी है और नेचुरल तरीके से शूट किया हुआ वीडियो है। तो पसंद आया तो दोस्त सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ब्लॉग में बने रहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, मैंने तना के चारों बगल नमक डाल दिया है। बस इस नमक को मिट्टी में मिलाएंगे, उसके बाद मिट्टी में मिलाने के बाद इसको वापस ये मिट्टी जड़ के तने के पास लगा देंगे पूरा मिट्टी। और ये और नमी काफ़ी ज़्यादा हो जाने के बाद इस पेड़ का ग्रोथ रेट काफ़ी हाई रहेगा। सो गाइज ब्लॉग हमारा काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद होता होगा तो मैं तो चारों बगल देख सकते हैं पूरा हम लोगों ने गोबर फैला दिया है। फाइनली नारियल के पेड़ के पास भी नमक डाल दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, love you guys.